क्या हुआ कि राहुल गांधी की जो विदेश यात्रा की शुरुआत प्रेस, पहली प्रेस कांफ्रेंस से हुई ब्रसेल्स से, Belgium से, तो उससे कुछ घंटे पहले ही इंडिया में मनमोहन सिंह का एक इंटरव्यू छपा इंडियन एक्सप्रेस में, आपने पढ़ा भी होगा। और उन्होंने जो रूस और यूक्रेन वाला मुद्दा है उस पर सपोर्ट किया भारत के स्टैंड का, के साथ बिल्कुल सही है। तो मुझे लगा कि राहुल गांधी का जो विदेश में जो एक आक्रामक रुख रहता है हमेशा की तरह, वो पता नहीं क्यों मुझे इस बार वाली उनकी इस Visit में नजर नहीं आ रहा है, वो उस तरह से नहीं बोल रहे हैं। और आज के आप अखबार उठा के देख ले, दिल्ली में तो मुझे, मैं किसी अखबार में दिखा नहीं कि राहुल गांधी की एक लाइन भी कहीं छपी हो। तो उन्हें भी सोचना चाहिए था कि भाई ग्रुप ट्वेंटी की मीटिंग हो रही है, इतना सब कुछ हो रहा है, हैपनिंग टाइम चल रहा है, ऐसे समय में कौन राहुल गांधी को छापेगा, कौन दिखाएगा। कल शाम भी राहुल गांधी का जो यूट्यूब चैनल है उस पर उनका उस प्रेस कॉन्फ्रेंस के व्यू मेरे ख्याल में साठ सत्तर हजार कुल थे, जो मैंने लास्ट टाइम देखा था, वरना उनके वीडियो के जो है लाखों में पहुंच जाते हैं बड़ी तेजी से। कोई देख ही नहीं रहा है उससे, किसी को मतलब उसमें दिलचस्पी भी नहीं है बिल्कुल। तो राहुल गांधी वाला इशू तो ये रहा। और ये जो आप, आपने जो उपचुनाव वाली बात की, जिस तरीके से यहाँ माहौल बढ़िया बन रहा है कि साहब ग्रुप ट्वेंटी में बल्ले बल्ले, आपने सही कहा, और अफ्रीकन को जो है, अफ्रीकन उसको यूनियन को जो है इसमें इंडिया ने ले ही लिया है ग्रुप ट्वेंटी में। मुझे लगता है कि कल और भी चीजें सामने आ जाएंगी, स्पष्ट हो जाएगी। आपने जैसे कहा कि सफल है तो सफल तो होना ही था उस तरीके से।
नहीं।
कल क्या हुआ था कि कल जैसे ही घोसी चुनाव का नतीजा ट्रेंड आना शुरू हुआ तो घोसी में तो बीजेपी कहीं फाइट में पहले ही राउंड से कहीं रही नहीं, वहां तो बिल्कुल बल्ले बल्ले थी, और फिर जो है वो गैप था वो बहुत ज्यादा बढ़ता चला जा रहा था हर बार। तो कई यूट्यूबर्स और जो दरबारी मीडिया वाले लोग हैं, उन सब लोगों ने तो दोपहर में ही स्कोर कर दिया था कि चार तीन हो गया है स्कोर, इंडी अलायंस का और एनडीए का स्कोर चार तीन डिक्लेयर उन्होंने तो करना शुरू कर दिया, और वो उसी नैरेटिव पर चल रहे थे। और उनका फ्रस्ट्रेशन देखिए कि आज अखबार के पहले पन्ने पर अगर किसी ने ये खबर उस तरीके से प्रोमिनेंटली नहीं छापी उपचुनाव वाली, तो सबके सब बड़े परेशान हैं, आंसू बहा रहे हैं कि इसमें मोदी की हार क्यों नहीं बताई गई, ये क्यों नहीं हुआ, फलाना क्यों नहीं हुआ, योगी का, अमित शाह को कहा जा रहा है कि अमित शाह की जो चाणक्य नीति है वो फेल हो गई।
इसको लिखा जाना चाहिए था। दैनिक जागरण ने ये संपादकीय लिख दिया, अमर उजाला ने वो संपादकीय लिख दिया। सब घोसी वाले रिज़ल्ट को लेकर इन्होंने एक नैरेटिव सेट करने की कोशिश की और इस, जैसे कि मैंने कल इस पर जो एनालिसिस अपने चैनल पर किया था, उसमें मैंने ये कहा था कि घोसी के शोर में ये ये भूल गए हैं कि जो उधर खतरे की घंटी उधर बज गई है नॉर्थ ईस्ट में और केरला में बज गई है, जो उसको ये नहीं अभी देख पा रहे हैं इस इंडी अलायंस के सामने। देखिए त्रिपुरा में जो दो सीटें जीती हैं बीजेपी ने, उनका बहुत बहुत बड़ा मैसेज गया है। एक सीट तो तो उनमें जो धनपुर सीट थी वो तो आदिवासी बहुल सीट है, और जो दूसरी बॉक्सा नगर वाली जीती है वह 66 परसेंट सत्तर परसेंट के आसपास मुस्लिम आबादी है। तो वहाँ तो मणिपुर की हिंसा को लेके जो सारा नैरेटिव बनाया जा रहा था कि साहब नॉर्थ ईस्ट में बहुत बुरे हालात हो गए हैं, ये हो रहे हैं, उसको तो पड़ोसी राज्य ने एकदम कंडम कर दिया है। वहाँ की जनता ने तो बल्ले बल्ले कर दी है। वहाँ कम्युनिस्टों का ये जहाँ से माणिक सरकार चार बार चीफ मिनिस्टर रहे, वो सीट हार गए हैं ये। और यहाँ पर जो इनका कम्युनिस्ट जो कैंडिडेट था बॉक्सा नगर से बीजेपी वाले के सामने, बीजेपी वाले को तीस हजार दो सौ सैंतीस वोट मिले और जो दूसरे नंबर पे रहा है उसे तीन हजार वोट मिले हैं, तीन हजार समथिंग। इतने भारी मार्जिन से वो चीज हारे हैं ये लोग। <laughs> और अब केरल में चलिए, उधर कम्युनिस्टों का जो कहते हैं ना, वो जो दीप जो भभक रहा है इस समय बुझने से पहले, वो कम्युनिस्टों का वो बस केरल में बचा हुआ है। वो केरल में भी मुझे लगता है कि जो नतीजा आया है ओमन चांडी के जो बेटे ने वहां जीत हासिल की है, उससे ये भी साफ क्लियर है, कांग्रेस के लिए भी एक बड़ा मैसेज है कि अगर कांग्रेस वहां कॉम्प्रोमाइज करेगी, झुकेगी, तो कांग्रेस अपना ही लंबे समय के लिए अपना नुकसान कराएगी। मुझे तो इसमें फिलहाल यही इसका जो संदेश मोटा मोटा नजर आ रहा है। रामपुर लोकसभा सीट से ज्यादा सरप्राइजिंग रामपुर विधानसभा सीट जीतना रहा है बीजेपी के लिए। आकाश सक्सेना ने जो जीती थी, और एक वो बड़े प्लानिंग के तहत जीती गई थी, उसमें इतना लो उसमें परसेंटेज वोटिंग का हुआ था, 35-40 परसेंट के आसपास, तो वो जिस तरीके से प्लानिंग से जीती गई थी, आपकी बात उससे साबित होती है कि वो योगी बाबा को वो सब चीजें पसंद नहीं है। और पहले भी कई चुनावों में ऐसा हो चुका है, जैसे कि खतौली विधानसभा का उपचुनाव आ रही है भारतीय जनता पार्टी, उसमें जो विक्रम सैनी जहां से जिनको हेट स्पीच वाले मामले में जो गए थे, उनकी पत्नी को टिकट देने पर भी योगी आदित्यनाथ सहमत नहीं थे, लेकिन भूपेंद्र चौधरी ने, इन सब लोगों ने उसका टिकट दिलवाया कि नहीं साहब सिंपैथी मिलेगी, सिंपैथी मिलेगी। अब कोई विक्रम सैनी शहीद तो हुआ नहीं था कि उसकी पत्नी को उसकी सिंपैथी मिलेगी। हेट स्पीच का मामला था और उसका व्यवहार भी उतना अच्छा नहीं था, तो वो सीट इसलिए आ रहे थे। और योगी बाबा वाली बात आपने बिल्कुल परफेक्ट कही कि योगी बाबा, देखिए दारा सिंह चौहान को इस बात का बड़ा गुमान था कि उनकी सीधी सेटिंग अमित शाह से है दिल्ली में। और आपने देखा होगा कि जब दारा सिंह चौहान ने ज्वाइनिंग की, दोबारा से वो वापस लौटे, तो फोटो उनका पहला अमित शाह के साथ बैठे हुए जारी हुआ, योगी के साथ कोई फोटो नहीं था।
कोई फोटो योगी आदित्यनाथ के साथ उनका नहीं आया कि वो लखनऊ योगी से मिलने गए या भूपेंद्र चौधरी से मिले हों, किसी से भी मिले हों, ऐसा किसी के साथ उनकी तस्वीर आई नहीं। और योगी आदित्यनाथ वैसे तो वहां पे बहुत सारे मंत्री भी लगाए गए थे उसमें, लेकिन घोसी वाले उपचुनाव का सबसे बड़ा जो एक सबक है बीजेपी को, वो वही है कि ये जो ओम प्रकाश राजभर और इन सब लोगों को, संजय निषाद, इन सब लोगों को जो बीजेपी एक खास अपने टारगेट पर लेके चल रही है कि साहब हमें लोकसभा चुनाव में, सुनने में तो ये आ रहा है कि गाजीपुर की लोकसभा सीट भी कह रहे हैं कि मैं लड़ूंगा, ओम प्रकाश राजभर दो सीट मांग रहे हैं अनुप्रिया पटेल की तरह। तो मुझे लगा है कि वो भी काफी चीजें एक्सपोज हुई हैं कि ये बहुत बड़े मास लीडर हैं, केवल इनका जो प्रभाव है, हो सकता है ये खुद चुनाव लड़ रहे हो कहीं तो वहां ये जरूर इंपैक्ट क्रिएट कर सकते हैं, लेकिन मुझे नहीं लगता कि ये जो लीडर्स हैं ये यूपी में कहीं योगी आदित्यनाथ के जलवे से भी ऊपर जाकर कुछ ऐसा कर सकते हैं बीजेपी के लिए। ये बीजेपी के लिए एक अलार्मिंग भी है थोड़ा सा इस घोसी के नतीजे। वहां पे जो इनका कांग्रेस वालों का, उनका सीपीएम वालों का जो कैंडिडेट था जिसे कांग्रेस ने सपोर्ट किया हुआ था, वो बहुत ही बुरी तरीके से थर्ड नंबर पर पहुंचा। तो वहां तो एक क्लियर मैसेज है, मुझे तो लगता है कि उससे ममता बनर्जी को बल मिलना चाहिए। अब ममता बनर्जी कह सकती हैं कि देखिए भाई मुकाबला हमारा और बीजेपी का ही है, आप बिना मतलब समय वहां खराब कर रहे हैं। बीजेपी वाली जो ये सीट है, बीजेपी जो हारी है पश्चिम बंगाल वाली, आपको अगर कल आपने सोशल मीडिया पर देखा हो तो जिस समय इसके नतीजे आ रहे थे तो उस समय नतीजों के समय जब ममता बनर्जी की बाइट लेने के लिए मीडिया वाले कोशिश कर रहे थे तो वो उस समय एयरपोर्ट के लिए जा रही थी, वहां पे उन्होंने मीडिया को बाइट दी, वो दो मिनट के लिए बोली वहां पे और फिर उसके बाद चली गई। वो दिल्ली आ गई डिनर में भाग लेने के लिए, जो आज रात को राष्ट्रपति ने डिनर दिया हुआ है। वो ममता बनर्जी कल शाम ही रवाना हो गई थी वहां से। तो ममता बनर्जी का तो क्लियर इंडिकेशन है कि अगर आप सब लोग नहीं मानोगे तो हम आपके साथ नहीं है, हम तो हम अपनी जगह बिल्कुल अपना जो काम हमें करना है हम वो कर रहे हैं। और अगर आप कांग्रेस वाले और ये जो राहुल गांधी एंड पार्टी जब अगर आश्वासन आप नहीं दे रहे हैं तो फिर हम अब इस बारे में अब आपके साथ वाला कोई स्टैंड इस तरह का लेने वाले हैं नहीं। जैसे कि कांग्रेस के किसी भी सीएम का आज अभी तक मेरे पास इंफॉर्मेशन नहीं है कि कोई भी आ रहा है। कल ठीक है वो सिखू आएंगे हिमाचल वाले, उन्होंने भी मना कर दिया आने से। तो ममता बनर्जी तो निश्चित रूप से अब इस नतीजे के बाद तो कम से कम इतना कह ही सकती हैं कि देखिए आपके होने या ना होने से पश्चिम बंगाल में कोई फर्क नहीं पड़ रहा है, आप हमारे खिलाफ भी लड़ेंगे तब भी हमारा और बीजेपी का ही मुकाबला होगा, आप कहीं फाइट में है ही नहीं, तो इसलिए आपको हट ही जाना चाहिए बीच में से। शुरू इसकी जो शुरुआत की पी चिदम्बरम जैसे लोगों ने की है, इन लोगों ने सुप्रिया श्रीनेत और जिनके सब ये प्रवक्ता टाइप के लोग हैं, इन सब लोगों ने इसको इशू बनाने की शुरुआत की, सोशल मीडिया पे लिखा, ट्वीट किए, और इसको वो वही उनकी तो वही कहानी है, वो बिना वजह जो है वो खड़गे साहब को दलित नेता के रूप में स्टैब्लिश करने लगते हैं गाहे बगाए। वो पहले भी कोशिश कर चुके हैं, खड़गे साहब को दलित नेता कोई मानता नहीं है, वो दलित फेस है ही नहीं है, उनसे ज्यादा तो मायावती आज भी प्रोमिनेंट फेस हैं, दलित फेस, जबकि वो उतनी पावर में उतनी ताकत से हैं भी नहीं। तो खड़गे साहब का मैंने मालूम किया, कुछ जो मेरे मीडिया के साथी कवरेज के लिए गए हैं ग्रुप ट्वेंटी में, तो उन्होंने कहा कि क्या जैसे आपने बताया कि किसी को बुलाया ही नहीं गया है लीडर्स के लिए, किसी एमपी को, एमपी को, सांसद को या विपक्षी पार्टी के किसी भी नेता को नहीं बुलाया गया। आपने सही कहा, केवल जो मुख्यमंत्री हैं सभी को ऑफिशियल बुलावा है, वो भी डिनर का जो आज रात होगा, राष्ट्रपति जो द्रौपदी मुर्मू देंगी, सारे राष्ट्र अध्यक्ष जिसमें मौजूद रहेंगे, तो उसी का बुलावा है। विपक्ष के नेता वो भी राज्यसभा में, उनका कोई बनता नहीं है, ये निमंत्रण देने का उनका कोई वो ही नहीं बनता है। और आप एक चीज और भी बोल रहे हैं कि ये तो लाल किले वाली बात है, लाल किले पर निमंत्रण देने का कोई ऐसा प्रथा नहीं है। वो जो एक औपचारिक समारोह होता है उसमें सभी को अपनी तरफ से पार्टिसिपेट करना चाहिए, भले ही आपको निमंत्रण भी ना मिले उसके लिए। आपकी सीट जो आपका पद है उसके हिसाब से वहां रिजर्व रहती है, जब आपकी सहमति हो जाती है। तो एक कांग्रेस लीडर का किसी का बयान आ रहा था, उन्होंने ये भी कहा था कि हमने जो ये चीफ मिनिस्टर हैं अशोक गहलोत वगैरह, इन सबको कोई डायरेक्शन नहीं दी गई है अपनी तरफ से कि भाई आपकी मर्जी पे है, आपकी इच्छा इच्छा पे है कि आप जाना चाहो तो चले जाओ, नहीं जाना चाहते तो ना जाओ। अब पता नहीं ये लोग कितना साहस जुटा पाएंगे, अभी तक तो मुझे कंफर्मेशन है नहीं कि कौन कौन पहुंचा है दिल्ली में, कौन कौन नहीं पहुंचा है। तो खड़गे साहब वाला जो मामला है वो बार बार उन्हें एक दलित नेता, एक हीरो की तरह जो प्रेजेंट करने की कोशिश कांग्रेस करती है, वो तो उसी तरह से फेल होता है बार बार, जैसे राहुल गांधी की लॉन्चिंग बार बार फेल हो जाती है। ये फॉर्मूला लोगों को हजम नहीं हो रहा है, पसंद नहीं आता ये फॉर्मूला। ममता बनर्जी को मैं इसलिए कहता हूँ कि देखिए बढ़िया पॉलिटिशियन है, उन्होंने जो उन जो उन्हें लगता है कि जो उनकी पार्टी के लिए सही है, जो उनकी अपनी जो राजनीति का जो उनका दायरा है उसके लिए जो उचित है वो उस पर स्टैंड ले लेती है। उन्होंने तो किनारा कर लिया, उन्होंने ना उसका सपोर्ट किया, उन्होंने कहा कि ठीक है भाई, सभी धर्मों का, सभी का जितनी भी मान्यताएं हैं सभी का सम्मान करना चाहिए। अब मुझे नहीं लग रहा कि ये तो इनके लिए आत्मघाती है। देखिए मैं तो इसे कई और चीजों से भी जोड़कर देख रहा हूँ कि ये तो एक अपॉर्चुनिटी मिल रही है बीजेपी को बढ़िया साउथ में, अगर स्टालिन इस तरह की बातें बयान दे रहे हैं उनके बेटे, तो ये तो एक अच्छा मौका बन रहा है, क्योंकि बीजेपी वाले तो काफी जोर लगा रहे हैं कि नरेंद्र मोदी आए और तमिलनाडु से लोकसभा का चुनाव लड़े इस बार। हो सकता है कि अब एक और रास्ता खुल जाए बीजेपी के लिए साउथ में। तो ये इनका इंडी अलायंस वालों का तो इस समझ में नहीं आया मेरी भी कि इससे राजनीतिक लाभ तो कोई नहीं होने वाला है नहीं, और तमिलनाडु जैसे स्टेट में तो बिल्कुल नहीं, वहां तो हिंदू वोट पोलराइज होने में ज्यादा समय नहीं लगेगा जितने भी हैं। और जयललिता जब से गई हैं उसके बाद से तो उनके सारे वोटर तलाश में हैं, एक बढ़िया बेहतर विकल्प की तलाश में हैं, इससे कोई फायदा नहीं होगा उन्हें। मुझे लग रहा है कि इस बार पता नहीं क्यों उन्हें शायद लग रहा है कि नॉर्थ के जो ये स्टेट्स हैं इनमें शायद उन्हें फायदा हो। उन्हें लग रहा है कि मध्य प्रदेश, छत्तीसगढ़, राजस्थान, शायद उन्हें ये लग रहा है कि बिहार में भी जिस तरीके से वो गठबंधन में है वहां पे भी उनकी संभावनाएं थोड़ी सी कुछ सीट हो जाए, हो सकता है किसी तरह से बन जाए बात। तो मुझे लग रहा है कि उन्हें थोड़ी सी नॉर्थ में इस बार उम्मीद लग रही है कि, और वो उसी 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 सोच के साथ चल रहे हैं कि शायद पिछली बार की तरह ना हो कि विधानसभा में अलग और लोकसभा में अलग जिस तरह से मतदाता का रुख रहा है कि शायद इस बार ना हो इस तरह का, इसी बात को सोचकर चल रहे हों। और मजबूरी है वहां तो, अगर केरल में एडजस्ट करना ही है तो एडजस्ट तो करना ही पड़ेगा जी, कितना भी झुकना पड़े कुछ ना कुछ तो करना ही पड़ेगा वहां पे, चाहे उन्हें दो चार पांच जितनी भी सीटें वो मांगेंगे कुछ ना कुछ तो देनी पड़ेगी, अपने हिस्से से ही देनी पड़ेंगी। तो कांग्रेस वालों, तो मुझे लगता नहीं कि ये सब कांग्रेस के बस की बात है, ये कांग्रेस के बस से बाहर की बात है। ये जो साउथ में जिस तरीके से उनकी यारी दोस्ती चल रही है डीएमके के साथ और सबके साथ, वहाँ पे जो तमिलनाडु में जो कांग्रेस की इकाई है वो भी ज़्यादा इससे खुश नहीं है। वहाँ की लोकल लीडरशिप के मैं बयान देखता रहता हूँ, अक्सर छपते रहते हैं, तो वो भी एक अनईजीनेस की स्थिति में ही है, उन्हें असहज है वहाँ पे। केजरीवाल वही काम करेंगे इनके साथ जो ममता बनर्जी करने जा रही हैं। केजरीवाल तो साफ साफ कह देंगे। देखिए अभी दो दिन पहले वहां मीटिंग हुई, वो फाइनेंस मिनिस्टर हैं चीमा वहां के, पंजाब के, उन्होंने ये बयान दे दिया कि साहब हम कांग्रेस के साथ समझौता करने जा रहे हैं विधानसभा चुनाव उसके मद्देनजर, लोकसभा चुनाव के मद्देनजर। तो कांग्रेस वालों ने तो अलग बैठक की वहां पे और बाकायदा उसके लिए प्रस्ताव पारित किया गया कि जो हैदराबाद में मीटिंग होगी उसमें उठाया जाएगा उस मुद्दे को कि हम तो नहीं जाएंगे इनके साथ। तो वो आम आदमी पार्टी की तरफ से मैसेज आए चाहे कांग्रेस की तरफ से मैसेज आए, दिल्ली से ज्यादा टफ कंडीशन इन दोनों के लिए पंजाब में होगी, क्योंकि दिल्ली में तो दोनों ने देख लिया है पिछले दो चुनाव में कि बात बन नहीं रही है। अगर अलग अलग लड़ते रहे तो यहाँ तो संभव है ही नहीं, लेकिन जहां जीती हुई आठ नौ सीटें हैं कांग्रेस वालों की, वो कैसे वहां पे छोड़ेंगे। पंजाब में तो बिल्कुल पंजाब के ऊपर ही झगड़ा होने जा रहा है, जैसे ममता के साथ होगा बंगाल में, उसी तरीके से पंजाब में होगा। बाकी किसी स्टेट में, मैंने आपको पिछले वीडियो में बताया था, मुझे नहीं लगता कि किसी स्टेट में सीट शेयरिंग को लाके कोई लेकर इसमें इंडिया अलायंस में कहीं कोई दिक्कत आने वाली है। सीट शेयरिंग बड़ी आसानी से हो जाएगी इसमें। तो केजरीवाल अपनी अपनी राजनीति को सेफ में लेकर चलते हैं।
केजरीवाल का जो स्टैंड है वो अपना ठीक है कि साहब अप, अपनी पार्टी का सोचना है, बाकी सब जाए बाढ़ में, उन्हें कहीं एडजस्टमेंट करना नहीं है। इसलिए उन्होंने, आपको ध्यान होगा कि कितनी जिद की थी कि साहब नहीं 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 आप कांग्रेस मुझे हाँ करे, राज्यसभा में सपोर्ट करने के लिए हाँ करे, वो जिद ही इसलिए कर रहे थे। वो ये लोगों में ये भी मैसेज देना चाहते थे कि मैं झुका सकता हूँ कांग्रेस को। इंडी अलायंस में स्पेशल उसको लेके दरअसल वही है कि एक्सपेक्ट अनएक्सपेक्टेड वो वाली चीज जो होती है ना कि भाई पता नहीं क्या होगा, क्या होगा, क्या हो जाएगा। और कुछ चीजें ऐसी भी हैं जिन्हें लेकर आपस में इनमें झगड़ा भी हो सकता है। अब देखिए, जैसे हम और आप लोग सब लोग अटकलें लगा रहे हैं विमेन रिजर्वेशन बिल को लेकर कि अगर विमेन रिजर्वेशन बिल आ जाएगा इसमें तो क्या होगा, उसमें तो उसके ऊपर तो विपक्ष वालों में तो किसी में सहमति है ही नहीं। लालू, नीतीश कौन है इसके समर्थन में? एक समय तो मुरली मनोहर जोशी तक लोगों ने इन्होंने विरोध कर दिया था जब महिला आरक्षण बिल आया था, वहां पे तो बोतलें फोड़ दी गई थी राज्यसभा में, वो कमाल अख्तर ने खून निकाल लिया था अपने हाथों पे, जो राज्यसभा का एमपी हुआ करता था समाजवादी पार्टी का। तो उसमें तो इस इन चीजों का भी तो उनके मन में आशंका है कि कहीं ऐसी कोई चीज ना आए कि हम उस पर चाह के भी कोई स्टैंड ना ले पाए और जो घटक दल हैं सारे के सारे विपक्ष वाले, कहीं उन्हीं की जो अपने जमीन है वो दरकती हुई नजर आए कि अगर उसे सपोर्ट करें तो मरे और ना सपोर्ट करें तो मरे, ये वाली स्थिति बन सकती है ना उस मामले में। तो अभी तो पार्लियामेंट वाला आप देखते हैं, इसके बाद शुरू होगा, मुझे लग रहा है कि अगले एक दो दिन में कुछ पिक्चर और क्लियर होगी, हो सकता है कुछ उसका एजेंडा वगैरह कुछ आए सामने। अभी तो सब जी ट्वेंटी में बिजी हैं, यहाँ तो आज तो कनॉट प्लेस में बिल्कुल कर्फ्यू लगा हुआ है, एकदम बिल्कुल खाली पड़ा है सब।
अच्छा।
हाँ जी बिल्कुल, जैसे कोविड के समय में हो गया था कनॉट प्लेस में, आप मेट्रो स्टेशन से भी बाहर अगर निकलते हैं तो आपको अगर अपने ऑफिस तक जाना है, ऑफिस तो सार मैक्सिमम बंद ही है आज।
हाँ।
दो चार मीडिया के साथी हैं जो वो बता रहे थे कि मैंने चार जगह अपना कार्ड दिखाया तब मैं ऑफिस तक पहुंचा हूँ मेट्रो स्टेशन से। तो वो बड़ी स्थिति ऐसी है यहाँ तो। तो पूरा दिल्ली में तो जी ट्वेंटी के अलावा इस समय कुछ नहीं हो रहा है और सब कोई ध्यान नहीं दे रहे कहाँ क्या एक्टिविटी चल रही है। अखबारों में भी सिर्फ यही छप रहा है और सबका फोकस इसी पे ही है। अब लोगों का मानना है कि सारी मशीनरी इसमें, सारा अमला इसमें लगा हुआ था। अब एक दो दिन के बाद पार्लियामेंट सेशन की जो है तैयारी शुरू होगी, कुछ एजेंडा वाला वगैरह बने, बैठक होगी इनकी, प्रहलाद जोशी वगैरह ये सब लोगे लेंगे, उसके बाद हो सकता है कुछ रूपरेखा सामने आए निकल कर। लेकिन विपक्ष के डरे होने की जो बात है वो बिल्कुल वाजिब है, क्योंकि जिस तरीके से आपने आज देखा ही होगा कि भारत वाला जो मुद्दा है उसे लेके तो नरेंद्र मोदी ने तो एकदम स्टैंप लगा दिया है, वहां अपने सामने भारत लगा के बैठ गए, वो तो सारी दुनिया को दिखा दिया उन्होंने कि जब तक किसी भी चीज की जो स्वीकार्यता है वो उसी से ही होती है कि वो कागजों में किस रूप में इस्तेमाल की जा रही है। अगर आप उसे कागजों में भारत लिखना शुरू कर देंगे तो वो मंजूर हो जाएगी। जैसे जुडिशरी के मामले हैं कि साहब बॉम्बे को हाई कोर्ट को बॉम्बे लिखना है, इलाहाबाद को इलाहाबाद ही लिखना है, क्योंकि वो तकनीकी मामले हैं उसमें तो बहुत सारे जुड़े हुए।
तो इसमें तो कुछ ऐसा करना ही नहीं है सरकार को। तो मुझे लगता है कि सरकार के अंदर एक सोच बनी है कि भाई इसको सबसे पहले हम ही अडॉप्ट करें, हम ही इसको अपनाएं, तो ये बेहतर होगा कि सब जगह जहां हम अब तक इंडिया लिखते आए हैं वहां भारत लिखे। और इससे बढ़िया क्या हो सकता था कि आज 20 देशों के 20, 20 से क्या बल्कि 25-30 देशों के जो प्रतिनिधि यहाँ सब आए हुए हैं, उनके सामने आप भारत की पट्टी लगाकर बैठ गए, तो भारत की पट्टी लगाकर बैठ गए सामने, तो स्वीकार्यता हो गई।
बिल्कुल पैंतीस।
ये तो अब कुछ मुझे लगता ही नहीं कि कोई मुद्दा रहा है। लोग ये सोच रहे थे कि शायद इंडिया को भारत करने के लिए भी पार्लियामेंट में कुछ होगा, ये मुझे नहीं लगता इस पर कोई बात होगी। और उस दिन मोदी जी ने स्पष्ट कर ही दिया कि वो भारत वाले मुद्दे पे आप बहसबाजी किसी से मत करो, अपना सनातन धर्म वाला जो मुद्दा है उस पर फोकस करो, उस पर इन लोगों को एक्सपोज करो, विपक्ष वालों को। तो वो सब उसी पे ही चलने वाला है अगले कुछ दिनों में फोकस। हो सकता है पार्लियामेंट में भी हंगामा हो। सब जो मुद्दे होते हैं इस तरह के, तो एक जो टूल किट जिन्हें कहते हैं सो कॉल्ड, एक बड़ा अच्छा शब्द मिल गया। पहले तो इन लोगों के लिए शब्द भी नहीं था कि इन लोगों को क्या कहा जाए, जो बाहर से जो ताकतें इस तरह से मैनिपुलेट करने की कोशिश करती हैं, सभी देशों में की जाती हैं, चाहे वो रूस और अमेरिका हो, अमेरिका के जो राष्ट्रपति का चुनाव है उसमें भी कोशिशें होती हैं, इस तरह की चीजें चलती ही हैं। तो मुझे लगता है कि इसमें वोट से ज्यादा फंडिंग का मुद्दा ज्यादा महत्वपूर्ण रहता है कि अगर आप इस लाइन पर आप बात करेंगे या इस लाइन पर आप बोलेंगे तो उसमें फंडिंग बढ़िया मिलती है। या आप मान लीजिए मेरी बात, मैं इसे, मैंने इसे सोशल मीडिया पर आजमाया हुआ है। आप देखिए तो कि सोशल, हाँ, सोशल मीडिया पर आप देखिए कि यूट्यूब चैनल्स में जितने राइट विंग वाले लोग हैं और जितने अदर लोग हैं, बाकी जो एंटी मोदी ब्रिगेड है सारी की सारी, आप देखिए कि उनको जो फाइनेंशियल सपोर्ट मिलती है, उनको जो सब्सक्राइबर बेस मिलता है, जो सारी चीजें उन, उनके साथ बड़ी तेजी से जुड़ जाती है, वो राइट विंग वालों के साथ नहीं हो पाता है।
अच्छा।
ऐसी चीजें जो है ग्लोबली चलती हैं, तो वो सभी जगह से उसी तरह का समर्थन आता है, फाइनेंशियली भी सपोर्ट मिलता है और सभी चीजें होती है। मेरा मानना है कि राहुल गांधी के लिए ये मजबूरी है कि वो बार बार उन्हें चाइना चाइना बोलना ही पड़ता है, क्योंकि चाइना वाला मामला थोड़ा सा है भी, एक कहना चाहिए कि ये हिडन एजेंडा है, इसमें बहुत सारी चीजें ऐसी हैं जो हम और आप नहीं जानते, पब्लिक में नहीं है बहुत सारी। तो इसमें आप कुछ भी बोल दीजिए कि आप हिट एंड रन बस कहिए और भाग जाइए, आपको कुछ उसमें क्लेरिफिकेशन तो देना नहीं, कोई प्रूफ तो आपको सदन के सामने रखने नहीं होते उसमें इस तरह के। तो इसमें मेरा मामला ज्यादा ये कि वोट से ज्यादा ये फंडिंग से जुड़ा हुआ ज्यादा मामला है। और कांग्रेस को फंडिंग की आपको पता ही है कि कितनी आवश्यकता है, दस साल हो गए बाहर अब रहते हुए। भारत जोड़ो यात्रा करनी है, दूसरा पार्ट देखिए अभी दू, दूसरा पार्ट क्यों अटका हुआ है भारत जोड़ो यात्रा का। अभी ये कह रहे थे कि हम गुजरात से और उधर तक जाएंगे, मणिपुर तक। अभी प्लान थी ना कि कुछ दिन पहले था कि होने ही वाला है, बस अभी शुरू ही होने वाला है, अभी बिल्कुल सब पेंडिंग में चला गया है।
हाँ।
भूपेश बघेल अपने चुनाव में बिजी है, उन्होंने कहा कि भाई मैं वहां पैसा खर्च करूं यहाँ करूं।
राजस्थान में अशोक गहलोत के सामने भी चुनाव आ गया है, कमलनाथ जो भी थे सब चीजें हैं। वहां पे कर्नाटक में सरकार बनी है, वो शुरू में ही कंगाल हो गई है। वहां जितनी भी वो चार पांच इन्होंने जो गारंटी दी थी, वायदे किए थे, उन्हीं में बताया जा रहा है कि सारा का सारा बजट खाली हो गया। वहां सरकारी अधिकारियों कर्मचारियों को तनख्वाह नहीं मिल पा रही है, ये हालत हो गई है। तो स्टेट्स की कंडीशन बड़ी खराब है। भारत जोड़ो यात्रा लटक गई तो फंड कहाँ से आएगा? चाइना से ही आएगा फिर, और कहाँ से आएगा फंड? तो नमस्कार।
अगर आपको हमारी वीडियो पसंद आई तो वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें और नोटिफिकेशंस के लिए बेल आइकन को प्रेस करें।